तो हम कर रहे थे math का हमारा 3 number chapter का exercise 3.3 इसमें हम सिखे थे 5 digit numbers का addition और 6 digit number का addition with carrying So, ये one number आपको करने के लिए कर मैं आज दिया गया था तो आज यहां करेंगे 2 number तो जैसे कि कल बताया गया था उसके हिसाब सही करेंगे देखो तो पहले 2 number का ए करेंगे ये number में question है 84,8,43,257 ये वाला है 1,79,328 तो इसको add करने से पहले हमें इसको column में यानि की एक place value chart में arrange करना होगा हम ऐसे करके 1s place में, 10s place में, 100 place में, 1000 place में, 10,000 place में और लाग place में से हम column wise इसको सजा दी है उसके बाद इसको add करना है, तो right hand side से शुरू करेंगे 1s place से, तो यहाँ पे 7 and 8, 7 और 8 मिला के हो गया 15, 15 तो 1s place का हमें, यहाँ पे लिखना है 5 और 1 को carry करके, इधर 10s place में उपर में लिखना है, तो 1 होगे carry, इधर देखो 5 और 2, 5 और 2 हो गया 7, 7 और और उपर में जो हम 1 carry लिए हैं, यह हो गया 8, उसके बाद 2 और 3, 5, 3 and 9, 12, 12 हो गया, तो यह 1s place का हम लोग 2 इधर लिखनेंगे और 1 को यहाँ पे carry करेंगे, तो 4 और 7, 4 और 7 हो गया 11, 11 और 1 carry जो था उसको मिला के total हो गया 12, तो 12 हो गया तो 2 को यहाँ पे लिखनेंगे हम, और 1 को यहाँ पे carry करेंगे, उसके बाद 8 और 1 होगा है, 9 और 1, 10, तो इस से सबसे आपको 2 number, A, B, C, D, E, F तक करना है, उसके बाद आपको 3 number, find the sum of the greatest 5 digit number and the smallest 5 digit number, तो 3 number, greatest 5 digit number is 99,999 and the smallest 5 digit number is 10,000, तो इसको हमें मिला देना है, तो 9 और 0 हो गया, 9, 9 और 0, 9, 9 और 0, 9, यहाँ पे भी 9 और 0, 9, 9 और 1, 10,